पाँचों पांडवों के नाम बताओ। इधर उधर का देख रहा है बे? मालूम नहीं है तुमको। आ, बता रहे हैं मास्टर जी। आ, एक तो भीम था आ, एक तो उससे बड़ा था आ, एक तो उससे छोटा था आ, एक ठो और था। अब बाकी एक ठो का तो नाम ही हम भूल गए मास्टर जी। वाह क्या जवाब दिया है। तुमको तो शाबाशी मिलनी चाहिए बे। स्टूडेंट ऑफ़ द ईयर गधा कहीं का। बीरबल कौन था? आ, हमको तो नहीं है मालूम मास्टर जी। ये कौन था? अरे कभी पढ़ाई लिखाई पर भी ध्यान दे दिया करो बे तभी तो मालूम रहेगा ना। मास्टर जी एक तो बात पूछें। पूछो। आपको पता है गौतम अमित और मनीष कौन है? अब ये कौन है बे? कभी अपनी बेटी पर भी ध्यान दे दिया करो तभी तो मालूम रहेगा ना।
Good morning principal sir.
Good morning बच्चों। ये है हमारे शिक्षा मंत्री फनीश तुसोदिया साहिब। जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है ये बड़े अव्वल दर्जे के फनी आदमी हैं। अब ये आप लोगों से कुछ सवाल जवाब करेंगे और ये जायजा लेंगे कि आप लोगों की पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है यहाँ पे हैं? <laughs> हाँ बच्चों <laughs> बाकी नेता लोग मन की बात करते हैं और हम फन की बात करते हैं। <laughs> डरो नहीं हम कोई खतरनाक सवाल नहीं पूछेंगे जो भी पूछेंगे बस जवाब मज़ेदार देना समझे कि नहीं? <laughs> हाँ।
जी सर।
अच्छा पहले सब लोग एक एक करके ये बताओ कि तुम लोग आगे अपनी लाइफ में क्या बनना चाहते हो?
सर मेरा नाम शीला है और मैं बड़ी होकर एक आदर्श माँ बनना चाहती हूँ।
वाह वाह बहुत खूब क्या सुंदर विचार हैं बालिका के। अब तुम बताओ बेटे।
सर जी अ, मैं ना बड़ा होकर सबकी सहायता करना चाहता हूँ और सबसे पहले मैं शीला की सहायता करना चाहूँगा।
शीला की सहायता? मगर किस चीज़ में?
माँ बनने में।
<laughs> विद्यार्थी मजाकिया है। <laughs> अच्छा है बहुत अच्छा है। <laughs> अब मैं अगला सवाल तुम्ही से पूछूँगा। <laughs> ये बताओ कि इंसानी शरीर में सबसे कोमल अंग कौन सा है? बताओ बताओ।
सर जी इंसान के शरीर का सबसे कोमल अंग उसका पिछवाड़ा है।
पिछवाड़ा?
हाँ सर जी जिसे हिंदी में चुत्तड़ उर्दू में तशरीफ़ अंग्रेज़ी में बटक और आम बोलचाल की भाषा में
ईश!
अबे गधे क्या बोल रहा है बे? सच बोल रहे हैं मास्टर जी मैं तो प्रूफ भी कर सकता हूँ।
हाँ हाँ साबित करो।
देखिए सर जी इंसानी शरीर का ये हिस्सा इतना नाजुक और कोमल होता है कि ये कई कई तरह से और बातें बात पे फट जाता है।
और यही नहीं सर जी, कमाल की बात तो ये है कि ये तीन लेवल पे फटता है, इंटरनेशनल लेवल, नेशनल लेवल और लोकल लेवल।
ईश, क्या तुम कोई उदाहरण दे सकते हो?
एकदम सर जी। अब देखिए, जब भारत और रूस दोस्त बने तो अमेरिका की <laughs> फट गई, ये हुआ इंटरनेशनल लेवल पे फटना।
वाह।
और जब जनता दल और बीजेपी एक हुए तो कांग्रेस की फट गई, ये हुआ नेशनल लेवल पे फटना।
और लोकल लेवल पे?
<laughs> इधर आप और मैं बातें कर रहे हैं और उधर मास्टर जी की फट रही है, इसे कहते हैं लोकल लेवल पे फटना। <laughs>